और वेलकम दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Tech JCC पे। आज मैं आपके लिए एक और नया वीडियो। आज हम बात करेंगे जावास्क्रिप्ट में, जावास्क्रिप्ट के थ्रू हमने सीएसएस को कैसे चेंज करना है, ठीक है, कैसे ऐड करना है, तो आज वो देखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, ठीक है। चलो प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। तो हमने एक सिंपल सा प्रोग्राम ले लिया, ठीक है। तो हमने एक सिंपल सा प्रोग्राम ले लिया, तो सेम उसी तरह टाइटल दे दिया हमने, हेड दे दिया, बॉडी। तो जहाँ पे हमने एक पैराग्राफ टैग लिया, इसको हमने एक आईडी दे दी। क्या दे दी हमने इसको? आईडी दे दी एबीसी के नाम। तो नाम आप कोई भी दे सकते हो इस आईडी को, तो उसका हमने वैल्यू दे दी, this is paragraph one. तो उसके बाद हमने स्क्रिप्ट को शुरू कर दिया, जावास्क्रिप्ट को हमने क्या कर दिया, स्टार्ट कर दिया जावास्क्रिप्ट को। तो सबसे पहले हमने आईडी को सिलेक्ट किया, कौन सी आईडी को, इस आईडी को, ठीक है। इस आईडी को हमने सेलेक्ट किया कौन से मेथड के through, get element ID, get element by ID के थ्रू हमने इस एबीसी आईडी को सिलेक्ट कर लिया। तो इसका रेफरेंस किसमें आ गया, E L M. E L M हमारा एक ऑब्जेक्ट है, वेरिएबल है, तो इसमें इसकी सभी प्रॉपर्टीज आ गई। तो इसमें रेफरेंस आ गया, इसकी वैल्यूज आ गई हमारी एबीसी की। तो जे ई एल एम एक स्टाइल, ठीक है, स्टाइल और C S, C S S हमारा क्या है, C S S, C S S text हमारी एक प्रॉपर्टी है। सी एस एस टेक्स्ट हमारी क्या है, एक प्रॉपर्टी है। तो हमने इसमें मल्टीपल हमने वैल्यूज चेंज की। सबसे पहले हमने क्या किया, तो बैकग्राउंड को, बैकग्राउंड कलर को रेड किया हमने, ठीक है। उसके बाद कलर को वाइट किया। मतलब इस तरह से आप मल्टीपल प्रॉपर्टी लगा सकते हो सी एस एस की जावास्क्रिप्ट के थ्रू। अगर सी एस एस टेक्स्ट आप यूज़ करते हो, ई एल एम हमारा ये वाला, तो हमारा ये वेरिएबल ई एल एम एलिमेंट, तो स्टाइल हमारा, स्टाइल का मतलब क्या होता है कि हमारी सी एस एस स्टार्ट हो रही है। क्या इसका मतलब क्या होता है कि हमारी सी एस एस स्टार्ट हो रही है, सी उसके बाद सी एस एस टेक्स्ट क्या हमारी एक प्रॉपर्टी है, तो उसको हमने वैल्यूज दे दी, ठीक है। बैकग्राउंड कलर कौन सा कर दो, रेड, जैसे हम सी एस एस लिखते हैं सेम उसी तरह कलर को वाइट कर दो। ये देखो इसको रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो कलर वाइट आ रहा है और बैकग्राउंड क्या आ रही है, रेड आ रही है, ठीक है। इस तरह से आप मल्टीपल, मल्टीपल वैल्यूज दे सकते हो, बैकग्राउंड दे सकते हो, जो भी हो, कुछ कुछ भी आप कोई भी सी एस एस देना चाहते हो, ठीक है, कलर देना चाहते हो, बैकग्राउंड देना चाहते हो, फॉन्ट फेस दे सकते हो, कुछ भी, कुछ भी देना चाहते हो, सी एस एस का यूज़ करना चाहते हो तो आप इसमें दे सकते हो, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद हमने कुछ पहले, कुछ वीडियो में हमने एक set attribute, set, set attribute के बारे में किया था, तो उसके वो भी हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इसको कमेंट बना देते हैं, तो इसको हम बना देते हैं अनकमेंट। कमेंट क्या होती है, नॉन एग्जीक्यूटिव स्टेटमेंट्स, ठीक है। तो उसके हमने की करना, वेरिएबल ई एल एम हमारा वेरिएबल, उसके सेट एट्रीब्यूट, स्टाइल। स्टाइल का मतलब क्या है कि जी कौन सी हमारी जो वैल्यूज आ रही है, स्टाइल मतलब सी एस एस की वैल्यू आ रही है। तो हमने बैकग्राउंड कलर क्या कर दिया, येलो कर दिया, इसको सेव किया तो ये देखो बैकग्राउंड येलो हो गई, ठीक है। इस तरह से आप सेट एट्रीब्यूट के थ्रू भी एक ही वैल्यू को चेंज कर सकते हो। इसके बात का, इस बात का ध्यान रखना कि आप सेट एट्रीब्यूट के थ्रू सिर्फ एक ही प्रॉपर्टी को मतलब चेंज कर सकते हो, ऐड कर सकते हो।
सी एस एस टेक्स्ट के थ्रू आप मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ यूज़ कर सकते हैं जी वाली। बैकग्राउंड कलर कलर ठीक है, और जो भी जो भी और भी प्रॉपर्टी है यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये भी मतलब सेट एट्रीब्यूट सेट एट्रीब्यूट के थ्रू हम सिर्फ़ एक ही प्रॉपर्टी को यूज़ कर सकते हैं, स्टाइल बैकग्राउंड कलर दे दिया, ठीक है। और उसके बाद हम एक प्रॉपर्टी को अगर हम ऐसा नहीं करना चाहते तो सिंपल हमने सिर्फ़ एक ही प्रॉपर्टी यूज़ करनी है, तो उसके लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा, ई एल एम हमारा variable dot style dot colour, colour को कर देंगे रेड जी, ठीक है। तो इसको सेव करते हैं पहले, तो इसको हमने किया सेव, देखो ये हो गया। तो अगर हम बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं जहाँ पे बैकग्राउंड कलर दे देंगे, ठीक है। जो भी हम जहाँ पे करना चाहते हैं सिर्फ एक ही प्रॉपर्टी, इस तरह से हम एक ही प्रॉपर्टी को सेट कर सकते हैं। सेट एट्रीब्यूट के थ्रू हमें एक ही प्रॉपर्टी को सेट कर सकते हैं। अगर हमें मल्टीपल प्रॉपर्टीज देनी है तो हम सी एस एस टेक्स्ट की प्रॉपर्टी, ये वाली जो हमारी प्रॉपर्टी, इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। ये हमारा एक सिंपल सा प्रोग्राम था कि हम JavaScript के थ्रू हमने सी एस एस कैसे ऐड करनी है, कैसे कैसे उसको चेंज करना है, कैसे यूज़ करनी है C S S with help of JavaScript, ठीक है। तो सबसे पहले हमने बस ये हमारा आईडी जो सिलेक्ट करनी है, ठीक है। तो I hope आपको जो समझ लग गया होगा। फिर भी आपको इसमें कोई भी दिक्कत हो प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thanks for watching.